तो हेलो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो में बात करते हैं अवांस टेक की। दोस्तों, आज मार्केट में तो पॉजिटिव सेटमेंट्स हैं, लेकिन ये स्टॉक भी लोअर सर्किट में लॉक हो गया है। जब ये स्टॉक चल रहा था तो मार्केट में वॉलेटिलिटी थी, लेकिन अब ये स्टॉक गिर रहा है तो मार्केट में पॉजिटिव ट्रेंड है। तो ऐसा चलता ही रहता है दोस्तों। <clears throat> कोई भी stock market हो, कोई भी स्टॉक हो, कभी भी एक डायरेक्शन में नहीं चलेगा। तो आइए दोस्तों, अवांस टेक का अपडेट ले लेते हैं, इसकी आज का Technical data देख लेते हैं। नए आए हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, इसकी जो प्रीवियस क्लोजिंग है वो 1.26 के राउंड है और आज ओपनिंग से ही ये जो स्टॉक है लोअर सर्किट में लॉक हो गया है। 1.20 के राउंड जो है वो ट्रेड कर रहा है और इसमें आप देख सकते हो नियरली 5% का जो लोअर सर्किट है वो लगा हुआ है। ये स्टॉक आज पाँच वन पॉइंट ट्वेंटी के लेवल पे जो है वो सुबह से ही जो है वो ट्रेड कर रहा है। तो आइए इसकी मार्केट डेप्थ भी चेक कर लेते हैं। आज मार्केट डेप्थ क्या है और इसकी मार्केट सेंटिमेंट्स क्या है। दोस्तों, इसमें अपर बैंड और लोअर बैंड आप देख सकते हो। 1.32 का 5% का अपर सर्कल लिमिट है और लोअर लेवल जो है वो 1.20 का है। 52 वीक हाई देखें तो इसका 1.71 के राउंड है। लोअर लेवल इसका 52 वीक का 0.07 का है, बहुत ही नीचे है। तो अभी भी ये जो स्टॉक है 52 वीक लो से बहुत ही ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो इसलिए डरने वाली कोई फियर वैल्यू यहाँ पे दिख नहीं रही है बात। मार्केट कैप जरूर कम हो रहा है, 237 करोड़ के राउंड इसका मार्केट कैप जो है वो दिख रहा है। अब देखो पीई मल्टीपल 63 की है। जैसे जैसे स्टॉक नीचे गिर रहा है तो पीई मल्टीपल्स ठीक हो रहे हैं। दोस्तों, जनरली यदि आप कोई फ्रेश एंट्री लेना चाहते हो तो हम जो है इस तरह के स्टॉक को 10 से लेकर 20 के बीच में ही पीई मल्टीपल्स पर ही जो है बाई करने की राय देते हैं। तो इसलिए अभी भी स्टॉक थोड़ा ओवरबॉट जोन में दिख रहा है। आने वाले दिनों में थोड़ी गिरावट जो है वो चालू रह सकती है जब तक इसकी पीई रेशो सही नहीं हो जाती है और पीई मल्टीपल्स 10 से लेकर 20 के बीच में नहीं आ जाती है, तब तक इसमें वॉलेटिलिटी जो है वो रह सकती है। इसलिए आप थोड़ा शॉर्ट टर्म में अलर्ट ही रहे तो बेटर है। यदि आप एक लॉन्ग टर्म निवेशक हो फिर आपको फियर में आने की जरूरत नहीं है। कंपनी अच्छी है, बिजनेस अच्छा है, कंपनी जो है डिजिटल टेक्नोलॉजी में काम करती है, एक अच्छा बिजनेस जो है वो करती है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब इसका जो मार्केट डेप्थ देखो आज की, टोटली सेल की क्वांटिटी है four crore twelve lakh fifty eight thousand के अराउंड सेल की क्वांटिटी है, लेकिन अगर बाहर कोई भी यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो टोटली सेल की क्वांटिटी है, कोई भी बायर नहीं है। मार्केट सेंटिमेंट्स अभी भी नेगेटिव है। तो कंपनी ने अपनी ट्रेडिंग विंडो जरूर क्लोज कर दी है क्योंकि जल्दी ही कंपनी अपने रिजल्ट पेश करेगी, तो इनसाइडर्स के लिए जो ट्रेडिंग विंडो है वो क्लोज्ड है। अब स्प्लिट देने के बाद, अच्छे returns देने के बाद स्टॉक जो है वो कंसोलिडेशन के मोड में चल रहा है। ऊपर से जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे नंबर्स थे वहाँ पे भी नेगेटिव ट्रेंड आया था, कंपनी के प्रॉफिट में गिरावट आई थी। तो ये भी एक कारण है इसमें जो गिरावट का। दोस्तों, अब देखना होगा कि क्वार्टर फोर में कंपनी के नतीजे कैसे रहते हैं। यदि क्वार्टर फोर में और फाइनेंशियल ईयर 24 में कंपनी अच्छे नतीजे पेश कर देती है, जिसको जरूर हम कवर करेंगे, तो फिर एक बड़ा धमाका इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देखो 100% की अकमुलेशन भी इसके चार्ट में जो है वो दिख रही है। 100% अकमुलेशन है, मतलब डिलीवरी की पोजीशन 100% है, 100% इस स्टॉक में अकमुलेशन हो रही है।
तो हम यही कहेंगे दोस्तों, आप शॉर्ट टर्म में थोड़ा अपना जो है अलर्ट रहें। यदि आप शॉर्ट टर्म से परेशान हो तो अभी इस स्टॉक में थोड़े दिनों के लिए गिरावट हो सकती है। जैसे हमने आपको बताया, जब तक इसकी पीई मल्टीपल टेन से ट्वेंटी के बीच में नहीं आ जाती है तो तब तक गिरावट इसमें जो है वो रह सकती है। तो ये शॉर्ट टर्म में थोड़ा अलर्ट रहे। तो आज देखो ट्वेल्व लाख सेवनटीन थाउजेंड के अराउंड इसकी जो है क्वांटिटी ट्रेडेड है, जबकि इतनी ही जो डिलीवरी है हंड्रेड परसेंट कम्युलेशन यहाँ पे जरूर दिख रही है। तो शॉर्ट टर्म में अभी गिरावट के चांसेस बन रहे हैं। यहाँ पे भी देखो इसका यदि सपोर्ट देखें, वन ईयर का ये चार्ट है दोस्तों, पहला 0.9 से लेके, जैसे पहले भी हम कवर कर चुके हैं, 0.9 से लेके 1.0 के बीच में जो इसका सपोर्ट है वो अभी बना हुआ है। तो आने वाले दिनों में ये स्टॉक इस लेवल के बीच में अपना सपोर्ट बनाने की कोशिश कर सकता है, तो इस लेवल पे जरूर फोकस करें। थैंक्स के।